तो क्या हाल चाल, सत श्री अकाल, मैं हूं neon man एंड गाइस आज हम लोग बात करने वाले एक बहुत बड़े youtuber के बारे में जिनको अपेरेंटली एक्सपोज कर दिया गया है। जहां गाइस कल Sandeep Maheshwari के चैनल में एक वीडियो आया बिग स्कैम expose एंड यहाँ पर बेसिकली हुआ क्या कि आप लोगों को तो पता ही होगा कि Sandeep Maheshwari अपना सेशंस रखते हैं जहां पर उनके सब्सक्राइबर्स एंड फैंस आते हैं एंड उनसे इंटरैक्ट करते हैं। तो वही इंटरेक्शन सेशन में किसी ने रिवील करके बताया कि कोई एक बहुत बड़े youtuber है, वो अपना कुछ एक कोर्स बेचते हैं थर्टी फाइव थाउजेंड, फिफ्टी थाउजेंड में एंड वो उतना कुछ नॉलेजेबल या फिर वैल्यूएबल नहीं होता है। उल्टा जो लोग कोर्स खरीदते हैं उनको बोला जाता है कि आप ये कोर्स दूसरे लोगों को बेचो, आप पैसे कमा पाओगे उससे। तो काइंड ऑफ एन एमएलएम वाला सीन थोड़ा सा चल रहा है इधर। अब यहाँ पर वो बड़े youtuber का नाम तो नहीं लिया गया, बट Sandeep Maheshwari इस चीज के ऊपर रिएक्ट किए एंड उन्होंने क्या कहा आप खुद सुन लीजिए।
वो दिन दूर नहीं है जब ये लोग जिनके साथ भी ऐसा हुआ है, आप लोगों के साथ में जो हुआ है, आप लोग इकट्ठे आकर के प्रोटेस्ट करोगे या कुछ ना कुछ करोगे, अपनी आवाज़ उठाओगे या कोई ना कोई एक्शन लोगे और ये सब बंद होगा। यही कह सकता हूँ उन लोगों को जो अभी ऐसा कुछ कर रहे हैं। अगर आप लोगों को वैल्यू लगती है इस कोर्स में तब इसको सेल करने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन अगर आपको खुद को समझ आ रहा है कि इस कोर्स में कोई दम नहीं है और फिर भी आप उसको सेल कर रहे हो तो वो एक फ्रॉड है। अगर आपके साथ में ऐसा कुछ हो गया है तो जहां जहां भी आप जा करके बोल सकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन बोलिए, क्योंकि आपके साथ तो जो होना था वो हो गया, एटलीस्ट और लोगों के साथ में ये चीज ना हो। और जिनके साथ में ऐसा कुछ हो चुका है और उनको अपने पैसे वापस चाहिए, आप एक लीगल सिस्टम के थ्रू जा करके अपने जो पैसे हैं उसको वापस मांग सकते हैं। And there is a strong possibility वो पैसे आपको वापस मिल सकते हैं।
ये वीडियो आने के बाद कुछ YouTubers की तरफ से भी रिएक्शन आया। First of all Manoj De अपने इंस्टाग्राम स्टोरी में ये अपलोड किए, क्या लगता है किसको एक्सपोज किया है संदीप सर ने? Some clues. First of all वो बहुत बड़ा youtuber है। सेकेंडली कोर्स बेचता है लाखों रुपए का। थर्डली बिजनेस सिखाने के नाम पर कोर्स लेकर दूसरे को कोर्स चिपकाओ। और फोर्थ थंबनेल में कोट पैंट। फिर Sandeep Maheshwari के वीडियो के नीचे भी कुछ YouTubers की तरफ से कमेंट्स आए। एबी वायरल ने ये कहा किसी को तो बोलना ही था इस मैटर पे, thank you Sandeep sir. फिर इंग्लिश लवर्स ने भी ये कहा thank you sir for taking up this matter, this is high time that people knew about this scam of MLM. Big players जो कि इनोसेंट पीपल को स्कैम कर रहे हैं उनको पनिश करना चाहिए एंड प्लीज आप इस टॉपिक पर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाओ and expose such culprits. So yeah guys आपको क्या लगता है Sandeep Maheshwari के वीडियो में कौन से बड़े youtuber का बात हुआ, मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले Mridul Madhok वर्सेस YouTubers के बारे में। सो गाइस रिसेंटली मैंने आप लोगों को बताया था कि Mridul Madhok काफी सारे YouTubers के ऊपर स्ट्राइक्स मारने की कोशिश कर रहे थे। उनके ऊपर बहुत सारे YouTubers ने वीडियो भी बनाया जैसे कि Lakshay Chaudhary, Thugesh, Dhiru Monchik and many others. तो शायद इनडायरेक्टली यही YouTubers के ऊपर रिएक्ट किए Mridul Madhok, उन्होंने ये स्टोरी अपलोड किया, लोग जो मुझ पर सवाल कर रहे हैं उन्हें जवाब दूं क्या? एंड दो ऑप्शंस उन्होंने रखा था, बिल्कुल भाई जिसमें कि 58% वोट्स आए एंड सेकेंडली जाने दो अपना काम पर फोकस करो जिस पर 42% वोट्स आए। मतलब कि लोग चाहते हैं कि Mridul Madhok भी रिस्पॉन्ड करें। तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले Manisha Rani के बारे में। तो क्या Manisha Rani ने एक बहुत बड़ी गलती कर दी? वेल हुआ क्या कि कल वो अपने इंस्टाग्राम पर लाइव आई थी एंड वहां पर हुआ क्या कि शायद गलती से उनके तरफ से लाइव थोड़ा सा और देर तक रह गया था। मतलब कि उनको लग रहा था कि वो लाइव को ऑफ कर दिया है बट चल रहा था live stream नेक्स्ट थर्टी फोर्टी सेकंड्स तक। तो उस थर्टी फोर्टी सेकंड्स में कुछ कुछ चीजें वो बोल दी जिसको लेकर कुछ फैंस खुश नहीं है। सो या पहले आप वो क्लिप देख लो एंड फिर मैं आगे आप लोग को एक्सप्लेन करूंगा।
क्या बोल दिए पता नहीं भाई बात बोले हे विशाल, जो एंड की है लाइव तो उसको शेयर भी कर देगा नहीं ना, वो तो मेरा फैंस लोग कर देगा देगा। पर पता है ये पिछले बार तो जस्टिन यही किया था ना कि यही वाला लाइव ना वो यूट्यूब पे डाल दिया था, तो उसमें भी बहुत पैसा आया था, मतलब लाइव से भी पैसा जो क्या कर, क्या
जस्टिन कॉल किया था मुझे। कहता अभिषेक आया है उसको वीडियो ऐड करने के लिए अभिषेक को रिक्वेस्ट भेज दे।
अरे हम नहीं भेजे।
भाई वो लाइव को क्या करना है, शेयर करना
फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर manisha जो पैसे कमाने की बात कर रही थी तो बहुत लोग उनको मनी माइंडेड बोलने लगे। एंड सेकेंडली जब fukra insaan का टॉपिक उठा था तब वो ठीक से रिएक्शन नहीं दी थी। इन दो चीजों को लेकर कुछ फैंस खुश नहीं थे। मैक्सटन भी रिएक्ट करते हुए ये ट्वीट किए कि Manisha Rani talked about earning money in her Instagram live and I guess it's nothing wrong as she is earning from social media. She is just talking about earning money and we social media creators sometime talks too freely and don't even realize audience takes it to another direction. Instagram में सब्सक्रिप्शन होता है, यूट्यूब में मोनेटाइजेशन होता है, तो इस मैटर को उतना सीरियसली नहीं लेना चाहिए। हम सब क्रिएटर्स सोशल मीडिया से पैसे कमाते हैं। बट एक फैन ने नीचे बोला कि पैसे की बात नहीं है। जब fukra insaan का बात उठा कि उनको live stream में लेना है और manisha वहां पर बोली हम नहीं भेजे, तो उनका जो अनप्लेजेंट एक्सप्रेशन था वो चीज अच्छा नहीं लगा हम लोगों को, जिस पर रिएक्ट करते हुए मैक्सटन कहे that's just Bihari Hindi accent, it's nothing like she is being mean here. Basically saying कि उनका एक्सेंट एंड बात करने का तरीका ही वैसा है, वो मीन नहीं हो रही थी। एंड manisha rani भी इनडायरेक्टली वो पैसे वाले टॉपिक को टच की क्योंकि वो अपने स्टोरी में ये अपलोड की थी।
तो गाइस आप लोग जल्दी बताइए इस लाइव को हम इंस्टा पे शेयर करें या फिर यूट्यूब पे शेयर करके पैसा भी कमाएं, बताइए।
पैसा कमा, पैसा, पैसा कमा, पैसा कमा, पैसा कमा, सब लोग पूरा दुनिया पैसा कमा रहा है यार, पैसा कमा,
ये तो इसको आधा पैसा इसको चाहिए, इसलिए बोल रहा पैसा कमा, पैसा कमा।
पैसा कमा, डाल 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 यूट्यूब पर डाल।
बाकी आपका क्या ओपिनियन है इसमें मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करने वाले हैं fukra insaan के बारे में। तो fukra insaan का big life return song आने वाला है ओएसएम रिकॉर्ड्स चैनल पे एंड उसी चैनल पर कल वो एंड चित्रांशी लाइव आए थे एंड वो अपने फैंस के क्वेश्चंस का रिप्लाई दे रहे थे एंड इंटरैक्ट कर रहे थे। तो एक जगह fukra insaan रिवील करके बताया कि उनका शायद elvish yadav के साथ एक म्यूजिक वीडियो आ सकता है। जी हाँ, आप खुद सुन लीजिए वो क्या बोले।
elvish भाई के साथ सॉन्ग when भाई, वेरी सून हमने एक गाना शॉर्ट लिस्ट करा था, इधर उधर अभी हमारी बात चल रही है। Let's see, I hope it happens.
Also fukra insaan ये भी बताया कि उनका mrbeast के साथ भी कुछ प्रोजेक्ट के ऊपर डिस्कशन चल रहा है। जी हाँ, आप खुद सुन लो वो क्या बोले।
out Mr Beast का very soon we are doing something with Mr Beast also.
गाना कब आएगा? Oh.
तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले mythpat के बारे में। तो mythpat के चैनल के साथ एक काफी वियर्ड इशू स्टार्ट हो गया, जहां गाइस वो ट्वीट करके दिखाया कि उनका प्रोफाइल पिक्चर जो है यूट्यूब का वो रैंडमली डिसअपियर हो गया। वो इस चीज को मल्टीपल डिवाइसेस से भी चेक किए क्या ये ग्लिच है यूट्यूब। इसके बाद यूट्यूब उनको रिस्पॉन्ड किए कि आप रीलॉन्च करो ऐप को, मेक श्योर कि लेटेस्ट वर्जन है। बट mythpat बोले मैंने सब कुछ ट्राई कर लिया एंड ये सेम प्रोफाइल पिक्चर लास्ट छह साल से था, तो क्या प्रॉब्लम है आप प्लीज बताओ। जिसके नीचे यूट्यूब फिर रिस्पॉन्ड किए एंड उन दोनों के बीच में बातचीत चल रहा था, आप देख लो। बट यार Thugesh के हिसाब से शायद उनका चैनल हैक हो गया है क्योंकि इस ट्वीट के नीचे उन्होंने लिखा हैक। एनीवेज चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं dhruv rathee के बारे में। तो dhruv rathee animal movie के ऊपर जो अपना रिव्यू दिए उसके वजह से उनको काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म मिल रहा है। जहां गाइस जब वो अपना animal मूवी का रिव्यू वीडियो रिलीज किए उनको काफी ज्यादा सपोर्ट भी मिला, बट एक सेक्शन ऑफ पीपल से उनको काफी ज्यादा क्रिटिसिज्म भी मिल रहा है। हुआ क्या कि जब वो अपने animal वाले वीडियो को प्रमोट कर रहे थे ट्विटर में तो इसके रिप्लाईज में बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आए। अकॉर्डिंग टू दुग्गल साहब, Animal can have a bad impact on our society but Gangs of Wasseypur is the most important film. दिखाते हुए कि तीन साल पहले नेटफ्लिक्स इंडिया चैनल पर dhruv rathee का एक वीडियो आया था जिसका टाइटल था is Gangs of Wasseypur India's most important film. फिर किसी ने कहा कि गेम ऑफ थ्रोन्स जैसे सीरीज जहां पर सब कुछ है भाई, उसको लेकर इंडियन ऑडियंस बोलते हैं वाह भाई क्या शो है, to look cool. But Ranbir Kapoor का animal मूवी जो कि गेम ऑफ थ्रोन्स के लेवल का भी नहीं है यार, उस मूवी को लोग इतना क्यों क्रिटिसाइज कर रहे हैं। यही सेम मूवी अगर क्रिस्टोफर नोलन डायरेक्ट करते तो सब लोग बोलते कि भाई क्या बढ़िया मूवी है। एंड या इसके बाद dhruv rathee के ऊपर बहुत सारे मीम्स भी बनने लगे, जैसे कि ये वाला, हिंदू सेंटिमेंट्स हर्ट करने वाली मूवी को मूवी की तरह लो, लेकिन animal मूवी को अच्छा बोलने वालों की मेंटालिटी गिरी हुई है। इसके बाद कुछ YouTubers जैसे कि pj explained and comicverse भी इस सिचुएशन के ऊपर अपना रिएक्शन दिए। बेसिकली dhruv rathee अपने वीडियो के एक सेगमेंट में बात कर रहे थे कि कुछ लोगों को बहुत ज्यादा वायलेंट या फिर गोर फिल्म्स क्यों अच्छे लगते हैं। पहले आप वो क्लिप देख लो।
कुछ लोगों को इतना वायलेंस और खून खराबा देखना क्यों पसंद आता है? यूजुअली ये वो लोग होते हैं जो अपनी असल जिंदगी में पावरलेस और रिप्रेस्ड फील करते हैं, दबे हुए फील करते हैं। कोई इंसान जो अपनी रियल लाइफ में अपने बॉस के नीचे दबा हुआ है, पुलिसमैन के नीचे दबा हुआ है, या अपने पेरेंट्स से घर में बहुत डांट खाता है, इस तरीके के लोगों को इस टाइप की गोर वायलेंट फिल्में सबसे ज्यादा पसंद आती हैं, क्योंकि सिनेमा में जाकर वो इंसान खुद को हीरो की तरह इमेजिन कर सकता है।
तो इसी क्लिप को किसी ने ट्विटर में शेयर किया एंड वहां पर वो pj explained को टैग करके बोल दिए तुझे किसने रिप्रेस किया भाई। एंड pj explained को पर्सनली animal मूवी काफी ज्यादा अच्छा लगा था तो वो एक सरकास्टिक रिप्लाई दिए इस ट्वीट को, thank you dhruv rathee for giving perspective in life, your wholesome content always makes me smile. जिसके नीचे comicverse रिप्लाई दिए कैसा लगा भाई का एनालिसिस, जिस पर pj explained रिप्लाई किए काफी deep. And trued and refused productions भी ये ट्वीट किए that dhruv rathee video is less of a movie review and more of a PSA to announce India as dumb, Frustrated and intellectually incompetent. But yeah, while we are talking about Animal, तो एक फ़िल्म मेकर है राम गोपाल वर्मा, उन्होंने रिसेंटली स्टेटमेंट दिया कि animal मूवी को बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म मिल रहा है एंड जो क्रिटिक्स है वो इसको वर्स्ट रिव्यूड फ़िल्म भी बना दी है, बट स्टिल उनके खराब रिव्यूज के वजह से बॉक्स ऑफ़िस में कुछ फ़र्क भी नहीं पड़ रहा है। एंड इस चीज़ को लेकर क्रिटिक्स अपसेट भी हो रहे हैं कि फॉर द फ़र्स्ट टाइम उनके रिव्यूज से कुछ फ़र्क ही नहीं पड़ रहा है बॉक्स ऑफ़िस में। एंड या गाइस, animal मूवी 10 दिन के अंदर वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन अपना 717 करोड़ कर लिया है। They are heading towards that thousand crore वाला मार्क, क्या वो पहुँच पाएँगे? Let's see. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया के मोस्ट सर्च्ड पीपल इन 2023 के बारे में। जी हाँ गाइस, आप ये लिस्ट देख लो यार कि गूगल में सबसे ज़्यादा सर्च पीपल कौन थे इस साल में। नंबर वन में Kiara Advani, then Shubman Gill, Rachin Ravindra, Mohammed Shami and number five में Elvish Yadav. Not only this, most search memes जो थे वो थे भूपेंद्र जोगी वाला meme, so beautiful so elegant meme, मोए मोए वाला मीम, देन आए फिर औकात दिखा दी, एंड नंबर एट में elvish भाई वाला भी मीम आ गया है। मतलब कि भाई इस साल elvish यादव हर जगह लिटरली छाए हुए थे। एंड या इस चीज़ के ऊपर रिएक्ट करते हुए elvish यादव की तरफ़ से एक ट्वीट भी आया जहाँ पर वो ये हार्ट इमोजी डाले। और यूट्यूब कम्युनिटी से खाली elvish यादव ही इन लिस्ट में नहीं थे, भुवन बाम का ताजा खबर भी मोस्ट सर्च वेब सीरीज़ के लिस्ट में आए। जैसा कि आप देख सकते हो नंबर टेंथ पोजीशन में ताजा खबर है इस लिस्ट में। ये चीज़ को देखकर ऑफकोर्स भुवन बाम को बहुत अच्छा लगा एंड वो ये कहे व्हाट एन ऑनर, ताजा खबर on the most Google shows list of 2023 India. Anyways चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले सलार मूवी के बारे में। तो सलार मूवी बस अब 10 दिन में रिलीज़ होने ही वाला है एंड उससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आए हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल इसको अडल्ट सर्टिफिकेट दे दिया गया है, most probably because of the violence, बहुत ज़्यादा वायलेंस होगा इस मूवी में। एंड सेकेंडली इसका जो ड्यूरेशन होने वाला है, run time will be two hours fifty five minutes. तो चलिए अब आगे बढ़ते हम लोग बात करने वाले मनोज दे के बारे में। तो मनोज दे जब ट्रेन में ट्रैवल कर रहे थे उनके साथ एक बहुत ही बड़ा कोइंसिडेंस हो गया एंड youtuber जब ये मोमेंट एक्सपीरियंस करते हैं उनको बहुत ही अच्छा लगता है। आप उनका स्टोरी देख लो क्या हुआ।
बच्चा देख रहा था।
सो, या तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल किंगिश ऑफिशियल ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन मिस्टर अनग्रेट ने भी कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स एंड फाइनली तारिक खान को मिल चुका उनका silver play button. So many many congratulations to all of them. So या तो चलो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। news सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप कुछ news भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स में मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो यस, सपोर्ट करते रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.